ओम शांति ओम शांति ओम शांति।
ओम शांति ओम शांति ओम शांति।
आज अव्यक्त बाप दादा मुरली है, रिवाइज डेट है एक तीन निन्यानवे का है। ये मुरली चला हुआ एक तीन निन्यानवे का। संपूर्ण पवित्र बनकर संस्कार मिलन मनाना है, यही सच्ची होली है। सच्ची होली हमें संस्कारों को मिलाने का होली करना है। आज बाप दादा चारों ओर के अपने होलीएस्ट और हाईएस्ट बच्चों को देख रहे हैं। हॉलीएस्ट पवित्रता में भी हॉलीएस्ट है और हाईएस्ट सबसे ऊंचा पद है। विश्व में सबसे हाईएस्ट ऊंचे से ऊंचा श्रेष्ठ आत्माएं आप बच्चों के सिवा और कोई भी नहीं। नशा चढ़ा रहा ना बाबा, हमारे जैसा पूरे कल्प में कोई भी इतना हाईएस्ट या हॉलीएस्ट नहीं बनता, इतना पवित्र और ऊंचा पद का अधिकारी। क्योंकि आप सभी ऊंचे से ऊंचा बाप के बच्चे बने हो, तो बाप अपने जैसा ही बनाएगा ना, जो जैसा ऊंचा रहेगा वैसा ही बनाएगा हम बच्चों को भी। सारे कल्प में चक्र लगा कर देखो तो सबसे ऊंचे मर्तबे वाले और कोई नजर आते हैं क्या? कोई आ रहा है? देखिए अभी देवी देवताओं का जो पूजा होता है और बुद्ध क्राइस्ट का पूजा होता है, तो दोनों के पूजा में अंतर है कि नहीं? यहाँ कहाँ नियम धर्म से किया जाता है और उसमें क्या है कि कुछ नहीं, बस चलो पूजा पाठ कर दिए। तो राज्य अधिकारी स्वरूप में भी आप सबसे ऊंचे राज्य अधिकारी हो, राज्य अधिकार में भी सबसे ऊंचा है। एक छत्र राज्य चलता, कोई आक्रमण नहीं करता। लक्ष्मी नारायण के राज्य में कोई रहेगा विरोधी? कोई नहीं। और एक का कहाँ माना जाएगा? राजनीतिक और धार्मिक दोनों सत्ता हमारे हाथ में होगी। और ये द्वापर युग के बाद जो राजा होंगे वो धार्मिक धर्म गुरु अलग होंगे और राजा रानी अलग होंगे, उनका फैसला अलग होगा, धर्म गुरुओं का अलग होगा। तो ऐसे ऊंचे से ऊंचा राज्य अधिकारी बने हैं कभी? फिर पूजन और गायन में देखो, जितना पूजा विधि पूर्वक आप आत्माओं की होती है उससे ज्यादा और किसी की होती है क्या? और किसी की नहीं होती है। वंडरफुल राज ड्रामा का कितना श्रेष्ठ है जो आप स्वयं चैतन्य स्वरूप में अनुभव करते हो। आज हम सब बच्चों को बाबा चैतन्य में ही सब कुछ बता रहा है, चैतन्य में रहते हुए अनुभव करवा रहा है। देखो पूज्य भी सबसे ज्यादा तुम बनते हो, राज्य अधिकारी भी सबसे ज्यादा तुम बनते हो। तो इस समय अपने पूज्य स्वरूप को नॉलेज के द्वारा जानते हो और देखते भी हो, देख भी रहे हैं और समझ भी रहे हैं कि हम हैं। महसूस होता है ना, ये महसूसता की शक्ति, बाबा बोलते हैं ना, महसूसता की शक्ति को यूज करो। तो हमें महसूस होता है कि हम पूज्य भी श्रेष्ठ बन रहे हैं और राज्य अधिकारी भी श्रेष्ठ बन रहे हैं। एक तरफ आप चैतन्य आत्मा हैं और दूसरी तरफ आपके जड़ चित्र पूज्य स्वरूप में खड़े हैं।
शादी अलग चीज বটে এটা ঘরে মরেছে।
बाबा कहता है कि एक तरफ आप चैतन्य आत्मा है, दूसरी तरफ आपके जड़ चित्र, दोनों स्वरूप तैयार हैं। इधर चैतन्य तैयार हो रहा है, उधर सामने में जड़ चित्र देख रहे हैं हम लोग। अपने पूज्य स्वरूप को देख रहे हो ना, पूज्य स्वरूप को भी हम देख रहे हैं।
जड़ रूप में भी हो तो चैतन्य रूप में भी हो। तो वंडरफुल खेल है ना? और राज्य के हिसाब से भी सारे कल्प में निर्विघ्न, अटल, अखंड राज्य एक आप आत्माओं का ही चलता है। 2500 साल तक एक लक्ष्मी नारायण और दूसरा एक सीताराम का राज्य चलता है, दूसरा कोई राज्य होगा? लेकिन यहाँ पर देखिए द्वापर के बाद कितने राजा आए, कितने धर्म स्थापक, कितने धर्म गुरु बहुत सारे आ गए। तो हम लोगों का जो राज्य है और वो आधा कल्प में राज्य कितने हाथों में बट गया। तो राज्य तो बहुत बनते हैं, लेकिन आप विश्व राजन और विश्व राजन की रॉयल फैमिली सबसे श्रेष्ठ होती है। विश्वराजन महाराजन और उसकी फैमिली भी श्रेष्ठ है। तो राज्य में भी हाईएस्ट हो गए, पूज्य रूप में भी हाईएस्ट हो गए और संगम पर परमात्मा वर्षे के अधिकारी, परमात्मा मिलन के अधिकारी, परमात्मा प्यार के अधिकारी, परमात्मा परिवार की आत्माएँ और कोई और और के परिवार की आत्माएँ और कोई बनती हैं क्या? बाबा कहता हम बच्चों का भाग्य आज गिनवा रहा है बाबा कि संगम युग में भी हम लोग कितना भगवान के प्यार के अधिकारी बने, परमात्मा मिलन के अधिकारी बने हैं, उनके सुख का अधिकारी बने हैं। ऐसा भाग्य और किसी का नहीं है। आप ही बने हो ना, विश्वास हो रहा है कि हम लोग बने हैं, है ना विश्वास? यहाँ पर आ रहे हैं, भगवान के प्यार का अनुभव कर रहे तो विश्वास भी है कि तभी तो कर रहे हैं। अच्छा, बन गए हो या अभी बन ही रहे हो? परमात्मा प्यार के अधिकारी बन गए हैं, स्वराज अधिकारी बन गए हैं कि अभी बन रहे हैं? बन गए हैं ना, बन गए हैं। तो बन भी गए और तो अब तो वर्षा लेकर संपन्न बनकर बाप के साथ साथ अपने घर में भी चलने वाले हैं। बाबा कहता अपने घर भी चलने वाले हैं। देखिए और किसी का कॉल लगाना है, लगा। संगम का सुख, संगम युग की प्राप्ति या संगम युग का समय सुहाना लगता है, सुहाना लगता है, बहुत अच्छा लगता है बाबा, बहुत प्यारा लगता है। राज्य के समय से असंगम का समय प्यारा लगता है, मतलब सतयुग त्रेता से भी ज्यादा अच्छा लगता है ये समय, संगम युग का समय। इस समय सारा नॉलेज है कि हम ही पूज्य बनेंगे, हम ही विश्व राजा महाराजन बनेंगे, देवी देवता बनेंगे, सब कुछ अभी से है। लेकिन जब बनेंगे सतयुग में तो ज्ञान नहीं रहेगा। तो प्यारा है या जल्दी जाना चाहते हो? जाना चाहते जल्दी, बाबा के साथ रहना चाहते हैं ना? तो फिर पूछते क्यों हो कि बाबा विनाश कब होगा? सोचते हो ना, पता नहीं विनाश कब होगा, क्या होगा, हम कहाँ होंगे। बाप दादा कहते जहाँ भी होंगे याद में होंगे तो बाप के साथ होंगे। ये तो बात सही है कि कहीं भी रहें हम बाबा की गोद में तो निश्चिंत रहेंगे और उनकी गोद में सुरक्षित रहेंगे। साकार में या आकार में साथ होंगे कुछ नहीं होगा। बाबा कहता साकार में रहो चाहे आकार में, फरिश्ते रूप में बाबा कहता साकार में रहो चाहे आकार में। बाबा अभी आकारी फरिश्ता बन गया। आकारी फरिश्ता में क्या है कि जहाँ कहीं भी आप बुलाइए तुरंत आ जाता था, लेकिन साकारी में जब था तो जान ही नहीं पाता था सब जगह। तो इसलिए बाबा कहता साकार में कहो या आकार में, कुछ नहीं होगा तुमको, सेफ्टी रखेंगे बाबा। साकार में कहानी सुनाई ना, बिल्ली के पुंगरे भट्टी में होते हुए भी सेफ रहे या जल गए। मतलब लाखा भवन, बाबा के भवन को जब आग लगाया गया तो कोई जला। इसका कहानी क्या महाभारत में दिखाते ना, लाखा भवन को आग लगाया गया, आप पांडव सब बच गए। तो उसी का कहानी है कि बिल्ली के पुंगरे भट्टी में होते हुए भी बच गए, तो सभी सेफ रहे। तो आप परमात्मा बच्चे जो साथ होंगे वो सेफ होंगे। साथ का मतलब क्या, वो उनकी यादों में रहेंगे। अगर और कोई कहाँ की बुद्धि चली जाती है तो कुछ ना कुछ सेक लग जाएगी। अगर आपकी बुद्धि कहीं मतलब घर जल रहा है, अरे जल रहा है घर, क्या होगा, परिवार को कुछ ना हो जाए, ये सब अगर कहीं ना कहीं आसक्ति होगा तो सेक जरूर लगेगा आग का, मतलब दुख जरूर होगा, कुछ ना कुछ प्रभाव होगा। साथ में कंबाइंड होंगे, एक सेकंड भी अकेले नहीं होंगे तो सेफ रहोगे। अगर एक सेकंड भी बाबा के साथ कंबाइंड रहेंगे हर सेकंड और दूसरी तरफ नहीं जाएगा बुद्धि, तो आप सेफ रहेंगे। कभी-कभी काम काज या सेवा में अकेले अनुभव करते हो, अकेले अनुभव करते हैं कभी-कभी, कभी-कभी क्या करें, अकेले हैं ना, बहुत काम हो जाता है, ऐसा सोचते हैं क्या?
ना बाबा साथ तो का सोचेंगे।
अब नहीं तो फिर थक जाते हो। अगर अकेले सोचते हो तो ही थकते हो, ऐसे कोई थकावट नहीं होता, चाहे जैसे रखे बाबा। तो बाप को क्यों नहीं साथी बना लेते हो, क्यों छोड़ देते हो? बाबा पूछता है कि जब अकेले में थक ही जाते हो तो फिर क्यों थक जाते हो, क्यों मतलब बाबा को अकेले छोड़ देते हो? तो दो भुजा वालों को साथी बनाते हो तो थकावट तो होगा ना, आज पूरा किया कल नहीं करेगा। हजार भुजा वालों को क्यों नहीं साथी बनाते हो? कौन ज्यादा सहयोग देगा बताओ, कौन ज्यादा देगा? <laughs> बाबा देगा। हजार भुजा वाला या दो भुजा वाला?
हजार बजे।
हजार भुजा वाला। संगम युग पर ब्रह्मा कुमार व ब्रह्मा कुमारी अकेले हो ही नहीं सकते हैं। बाबा पल पल साथ देता है। सिर्फ जब सेवा में, कर्म योग में जब बिजी हो जाते हो ना, तो साथ भी भूल जाते हो और फिर थक जाते हो। साथ कब भूल जाते? जब हम सेवा में चल जाते तो हम सोचते हम कर रहे हैं सेवा, उसमें बाबा को भूल जाते हैं। और खूब ज्ञान सुनाना, अटेंशन रखना पड़ता है कि ज्ञान भी सुना रहे, सामने वाला समझ रहा है कि नहीं, बाबा को समर्पण करके तो बाबा टच करता, बस बच्चे इतना ही रहने दो। तो फिर कहते हो थक गए, अभी क्या करें? थको नहीं, जब बाप दादा आपको साथ दे रहा, सदा साथ देने के लिए आए हैं, पर माँ परम धाम छोड़कर किस लिए आए हैं?
हमारा साथ देने के लिए आए हैं ना। सोते जागते कर्म करते सेवा करते साथ देने के लिए आए हैं। तो ब्रह्मा बाप भी आप सबको सहयोग देने के लिए अव्यक्त बने। शिव बाबा तो आए हैं परम धाम से, अब ब्रह्मा बाबा भी साकार शरीर छोड़ दिया। क्यों छोड़ा? ताकि हम बच्चों का साथी बन सके, क्योंकि साकार में नहीं जा पाता था बाबा, और अव्यक्त हुआ तो जहाँ कहीं भी बुलाए तो साथ आ जाता है, तो इसलिए अव्यक्त हुआ। तो व्यक्त रूप से अव्यक्त रूप में सहयोग देने की रफ्तार बहुत तीव्र हो गई, साकार से आकार में आने से। तो इसीलिए ब्रह्मा बाप ने अपना वतन चेंज कर दिया, स्थूल वतन से चेंज करके कहाँ चला गया? सूक्ष्म वतन में चला गया। तो शिव बाप और ब्रह्मा बाप आप दोनों हर तरह से हर समय आप सबको सहयोग देने के लिए सदा हाजिर हो गए। पहले कई बार शिव बाबा देता था, अब ब्रह्मा बाबा भी देने लगा। तो आपने सोचा बाबा और सहयोग अनुभव करेंगे? बाबा और सहयोग दोनों अनुभव करेंगे। आपने सोचा था कभी ऐसा होगा? अगर सेवा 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 सिर्फ वही याद है तो बाप को किनारे बैठ देखने के लिए अलग कर देते हो, तो बाप भी साक्षी होकर देखते हैं। देखिए तो कहाँ तक अकेले करते हैं बच्चे। ये होता था ना, बाबा को हम लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं, ये हो जाता था ना, तो अकेला फील होता था। लेकिन जब से बाबा को समर्पण के नहीं, बाबा आप करा रहे हो, हर सेवा में पहले बाबा, बाबा आपके बिना तो हो ही नहीं सकता है। और हर वक्त याद कर रहे हैं तो निश्चिंत भी रहते, जो होगा देखा जाएगा, बाबा कराएगा, तो और अच्छा ही हो रहा है। तो फिर भी आने तो यहाँ ही है, तो साथ नहीं छोड़ो। बाबा कहता कि अगर छोड़ भी देते हो बाबा को सेवा में और उसके बाद कहाँ जाओगे, थक जाओगे तो फिर बाबा को याद करोगे, इसलिए आना है ही, तो फिर क्यों छोड़ती हो। अपने अधिकार और प्रेम की सूक्ष्म रस्सी को बांध कर रखो, सूक्ष्म रस्सी से बांध कर रखो, अपने अधिकार और प्रेम को की सूक्ष्म रस्सी बांध कर रखो। ढीला छोड़ देते हो प्रेम की रस्सी को, ढीला छोड़ देते हैं तो कोई ना कोई ले जाता है। स्नेह को ढीला कर देते हो, अधिकार को थोड़ा सा स्मृति से किनारा कर देते हो, तो ऐसे नहीं करना। जब सर्वशक्तिमान बाप साथ देने का ऑफर स्वयं कर रहा है तो ऐसी ऑफर सदा सारे कल्प मिलेगी, मिलेगी सारा कल्प। बाप का सदा साथ का जो ऑफर है बाबा दे रहा है कि बच्चे तुम मुझे याद करो, मैं दौड़ा चलाऊंगा, ऐसा ऑफर है पूरे कल्प में नहीं होगा, नहीं मिलेगी ना। तो बाप दादा भी साक्षी होकर देखते जब तुम साथ छोड़ देते हो। अच्छा देखिए कहाँ तक तुम अकेले कर सकते हो, लोग करो, लोग करो, तो जब थक जाते बाबा नहीं होगा हमसे, तब बाबा साथ देता है। तो संगम युग के सुख और सुहेजू को इमर्ज करो, जो जो प्राप्तियां हैं सुख हैं सबको इमर्ज करो। क्या क्या मिला अभी तक? बुद्धि बिजी रहती है ना, तो बिजी होने के कारण स्मृति मर्ज हो जाती है। बुद्धि बिजी हो गई तो बहुत बच्चे बोलते हैं कैसे हम करें, मतलब सेवा भी करेंगे, बाप को भी याद करेंगे, कैसे हो सकता है।
हम कर रहे हैं, ऐसा हम कर रहे हैं, यहाँ बाप किनारा हो गया। हर बात में आप जब बोलेंगे बाबा ऐसा बोला है, बाबा ऐसे करा रहा है, बाबा आप करा रहे हैं, क्यों नहीं साथ हो सकते बाबा? तो आप सोचो, सारे दिन में किसी से भी पूछे बाप याद रहता है या बाप की याद भूलती है तो क्या कहोगे? भूल जाते हैं? नहीं। तो यह भी राइट है कि याद रहता है, लेकिन इमर्ज रूप में राइट रहता है कि मर्ज रूप में? मतलब बाबा साथ है लेकिन इमर्ज रूप में कि बाबा ही करा रहा है सारा काम। बड़ा अच्छा लग रहा था, मतलब फीलिंग इतना अच्छा। कल जब मतलब रो रहे थे सारे <laughs> लोग शरीर छोड़ने के कारण, तो बड़ा एंजॉय लग रहा था हमको। पूछिए क्यों, ऐसा नहीं है कि उन लोग रो रहे तो एंजॉय लग रहा है, ऐसा क्यों? लेकिन देख रहे हैं ना, एक तो सभी तैयार होकर आए हैं, पूरा मर गया है कोई <laughs> और सभी पहले तो तैयार हुआ होकर गए। आज आज के डेट में यही होता है कि कोई मर भी जाए ना तो पहले तैयार होना जरूरी रहता है। सब तैयार होके आए, उसके बाद एक एक व्यक्ति ऐसे हो गया, ऐसे पाँच मिनट तक रोते थे, उसके बाद फिर हंसना शुरू कर दिए, ऐसे किए ना बहुत देर हो गया ना, ऐसे काम था ना, हम देख के मुस्कुरा रहे कि देखो <laughs> कि क्या हो रहा है। तो इसलिए आज के डेट में गम भी ज़्यादा लोग बर्दाश्त नहीं करना चाह रहा, नहीं रखता है गम ज़्यादा। और जो सेकंड का गम है ना वो बहुत ज़्यादा भी हो जाता है, बहुत ज़्यादा हो जाता है, जो अंदर से तोड़ देता है लोगों को। तो बाबा कहता है कि बाबा को इसी तरह इमर्ज रूप में हमेशा रखो तो कभी भी आपको दुख का फीलिंग आएगा ही नहीं, ड्रामा लगेगा। जैसे बाबा बोलता है ना, मैं तो मुस्कुराता हूँ ऊपर बैठकर तुम लोगों का सीन सिनहरी देख के, तो हम लोगों को भी ऐसे मुस्कुराते रहना है। स्थिति क्या होती है, इमर्ज रूप की स्थिति या मर्ज रूप की स्थिति, इसमें क्या अंतर है? इमर्ज रूप और मर्ज रूप क्या होता है ना कि इमर्ज रहेगा बाबा ना तो आप सदा हल्के रहेंगे, ड्रामा लगेगा। और जब मर्ज रूप से याद तो है अंदर में, लेकिन मर्ज रूप रहेगा ना तो दुख के वातावरण में आप भी दुखी हो जाएंगे, आप पर भी उसका असर पड़ जाएगा कि सब रो रहा नहीं हो तो गया, अच्छा नहीं हुआ है। आप क्या किए, ड्रामा को गलत बोल दिया, आप ज्ञानी होकर भी गलत बोल दिए ड्रामा को। आप ड्रामा को गलत बोल दिए तो पापी के पाप के हकदार हैं कि नहीं? पाप क्या, बाबा ड्रामा को कल्याणकारी कहता है। फिर आप कल्याण कैसे हो गया आपकी नज़र में? कहीं ना कहीं मिस्टेक शब्दों में हो जाता है। किसी भी कीमत पे ये ना बोले नहीं कुछ गलत हो गया, ऐसा मत बोले। वो रो रहा है बहुत, उसको बोले कि अगर देखिए उन लोग बोल रहे थे ना कि भगवान क्यों इतना जल्दी ले गया, ठीक हो गए थे, फिर और थोड़ा दिन चलते फिरते रहते, तो चाबी तो हम खुद देकर आ गए ना, भगवान को हम बार बार दोष देते, भगवान ले गया, भगवान दे दिया, ये क्या है भगवान भगवान हम्म? भगवान ना भेजता है ना बुलाता है। हम लोग अपने शरीर को चाबी खुद देकर आते हैं कि हम इस खिलौने से इतना दिन तक खेलेंगे, और उसके बाद खिलौना का चाबी बंद हुआ, याद भूल गए कि हम दिए हैं, अब भगवान को दोष देना शुरू।
तो इमर्ज रूप में याद क्यों नहीं रखते हो? इमर्ज रूप का नशा, शक्ति, सहयोग, सफलता बहुत बड़ी होगी। शक्ति भी अनुभव हुआ। उस चारों तरफ़ बाबा को यही बोल रहे थे, बाबा सूर्य का प्रभाव कीचड़ पर पड़े, कीचड़ का प्रभाव तो सूर्य पर पड़ नहीं सकता है। यहाँ पर सारे लोग रो रहे हैं और मेरा, मेरी स्थिति का प्रभाव इन लोगों पर पड़े, इनकी स्थिति का प्रभाव हमारे ऊपर ना पड़े। एक सेकंड के लिए भी नहीं उदासी आया, एक सेकंड के लिए भी नहीं। बड़ा अच्छा भी लग रहा था, सबको शांत भी कर रहे हैं, सबको ज्ञान भी दे रहे हैं। तो याद तो भूल नहीं सकते हो, लेकिन क्योंकि एक जन्म का नाता तो है नहीं, चाहे शिव बाप को सतयुग के साथ याद नहीं होगा, लेकिन नाता तो होगा ना। शिव बाबा का स्थापन किया हुआ है तो बाबा के तरह नाता होगा, भूल नहीं सकता, ये राइट है। हाँ, कोई विघ्न के वश हो जाते हो तो भूल जाते हो, लेकिन वैसे जब नेचुरल रूप में रहते हो, आत्मिक स्थिति में रहते हो तो भूलता नहीं है, लेकिन मर्ज रहता है। इसीलिए बाप दादा कहते बार बार चेक करो साथ का अनुभव मर्ज रूप में है या इमर्ज रूप में है। मर्ज रूप में याद नहीं रखना है बाबा को, मर्ज रूप में तो याद था भक्ति मार्ग में भी बाबा बाबा, यहाँ इमर्ज रखना है। तो इमर्ज में रखेंगे तो आप पर प्रभाव परिस्थितियों का नहीं पड़ेगा। तो बार बार चेक करो कि मर्ज रूप में है कि इमर्ज रूप में है। प्यार तो सभी का है, प्यार टूट सकता है, प्यार टूट सकता है बाबा से, प्यार नहीं टूट सकता, नहीं टूट सकता है ना। तो प्यार जब टूट नहीं सकता तो प्यार का फायदा क्यों नहीं उठाते हो? हर वक्त फायदा उठाना है कि मैं बाबा की बच्ची हूँ, मैं भी शिव के साथ पार्वती बनकर ड्रामा के इस पिक्चर को देख रही हूँ। इस पिक्चर में हमें फंसना नहीं है, बल्कि मेरा रोल क्या है, यहाँ धरती पर आकर फिर सबको शांति का संदेश देना है। तो फायदा उठाने का तरीका सीखो ना कि कहाँ कैसे बोलना है, कैसे करना है। बाप दादा देखते हैं, प्यार ने ही बाप का बना दिया ना। प्यार था तब तो हम लोग भगवान के बन गए। प्यार ही मधुबन निवासी बनाता है, चाहे अपने स्थान पर कैसे भी रहें, कितना भी मेहनत करें, लेकिन फिर भी मधुबन में पहुंच ही जाते हैं। मधुबन में पहुंच जाते हैं। आज मतलब शुरुआत शुरू एक बार विदेशी लोग आए थे, एक विदेशी महिला आई थी, तो बोली कि हम मधुबन अब नहीं आ पाएंगे दोबारा। क्यों नहीं आ पाएंगे? तो हम अपना घर, अपना गाड़ी सब कुछ बेच कर तब टिकट लिए हैं, नहीं आ पाएंगे। उसके बाद जब गई तो दूसरा बार फिर आई, दूसरा बार फिर आ गई, तो पूछी कि आप कैसे आए? बोले बाबा इतना जाने के बाद मदद किया कि जो जो बेचे थे सब कुछ आ गया, और इतना ज़्यादा आ गया कि अब फिर खुश होके आए। तो देखिए परीक्षा लिया ना बाबा, लेकिन वो जो रोई ना उसमें नंबर कम हो गया, लेकिन ये नहीं सोचिए कि रो दिए तो बड़ा अच्छा किए। नहीं, हम लोगों को वही सब जीतना होता है कि परिस्थितियों के वक्त भी बेच दिए, यानी कि आसक्ति था उसमें, तब तो हम रोए ना। कुछ नहीं, बिक गया बिक गया, बाबा जिस हाल में रखे। मतलब राजा हरिश्चंद्र का क्या कहानी है कि राजपाट गया, पत्नी गई, बच्चा गया, कभी रोते दिखाए हैं सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र को? कभी नहीं। यहाँ तक कि उसका सौ बच्चे का पड़ा हुआ था और जलाने से मना कर दिया तो भी उसके चेहरे पे सिकन तक नहीं आया। ये है सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र की कहानी। तो हमें वही स्वरूप बनना है। तो बाप दादा जानते हैं और देखते हैं कि कई बच्चों को कलयुगी सरकमटांस होने के कारण टिकट लेना भी मुश्किल है, परंतु प्यार पहुंचा ही देता है। मतलब टिकट इतना महंगा हो गया ना, पैसा बहुत ज़्यादा लगने लगा ना कि लोग लेना मुश्किल हो गया उन लोगों को, बाबा के बच्चों को। प्यार में लेकिन पहुंच ही जाती है, लेकिन सरकमटांस तो दिन प्रतिदिन बढ़ेगा ही ना, ये परिस्थितियां बढ़ेगी ना, लेकिन हमें क्या समाधान करना, बाबा साथी है तो सब कुछ संभव है, सब अच्छे से अच्छा हो रहा है। सच्चे दिल पर साहब राजी होता है ना, सच्चे दिल पर साहब राजी एकदम निश्चिंत। जब बाबा के साथ सच्चा कोई देहधारी याद नहीं आ रहा तो आपको जरूर सहयोग मिलता है, जरूर। एक एक बच्चे का ये अनुभव है। लेकिन स्थूल सहयोग भी कहाँ ना कहाँ कैसे भी मिल ही जाता है, स्थूल सहयोग भी मिल जाता है। चाहे डबल फॉरेनर्स हो चाहे भारतवासी हो, सबको यह बाप का प्यार परिस्थितियों की दीवार पार करा देती है। कितना भी बड़ा परिस्थिति पार कराया ना बाबा, कैसे कैसे पार करा रहा है। ऐसे है ना कि अनुभवी है ना कि अभी भी अनुभव करना है, अब अनुभवी हैं। अपने अपने सेंटर्स पर देखो तो ऐसे बच्चे भी हैं जो यहाँ से जाते हैं, सोचते पता नहीं दूसरे वर्ष आ सकेंगे या नहीं आ सकेंगे, लेकिन फिर पहुंच जाते। यह है प्यार का सबूत, बच्चों का प्यार का सबूत सब बेच के आ गए और बाप का सबूत भीड़ से भरपूर कर दिया। हाँ, तो ये दोनों का प्यार है ना। अच्छा, आज होली मनाई, ये मुरली जिस समय चला उस समय होली था, तो बाबा पूछता आज होली मनाई, मना ली होली? फिर से पूछता मना ली होली? बाप दादा तो होली मनाने वाले होली हंसों को देख रहे हैं, होली हंस, पवित्र हंसों को, बाबा के बच्चों को, सभी बच्चों को एक ही टाइटल है, हॉलीएस्ट, मतलब पवित्रता में भी हॉलीएस्ट, हाईएस्ट। द्वापर से लेकर किसी भी धर्मात्मा या महात्मा ने सभी को हॉलीएस्ट नहीं बनाया, सर्व को हॉलीएस्ट नहीं बनाया, बनाया? बाबा के जो तैतीस करोड़ बच्चे बनते हैं उस सबको पवित्र बनाते हैं। और बाबा जब आता है तो साढ़े आठ सौ करोड़ आत्माओं को भी पवित्र बना कर ले जाता है। लेकिन ऐसा कोई जन्म में होगा? धर्म स्थापक आएंगे तो क्या सबको पवित्र बनाएंगे? नहीं बनाएंगे। स्वयं बनते हैं लेकिन अपने फॉलोअर्स को, साथियों को हॉलीएस्ट पवित्र नहीं बनाती हैं। और यहाँ देखो, पवित्रता ब्राह्मण जीवन का मुख्य आधार है, यही तो मुख्य आधार है हम लोगों का।
पढ़ाई भी क्या है? आपका स्लोगन है पवित्र बनो योगी बनो। स्लोगन है ना, याद है ना कि पवित्र बनो योगी बनो। पवित्रता ही महानता है, पवित्रता ही जो योगी जीवन का आधार है। मुख्य क्या हुआ? पवित्रता हुआ। तो कभी-कभी बच्चे अनुभव करते हैं कि अगर चलते चलते मनसा में भी अपवित्रता अर्थात वेस्ट या नेगेटिव पर चिंतन के संकल्प चलते हैं तो कितना भी योग पावरफुल चाहते हैं लेकिन होता नहीं, क्योंकि जरा भी अंश मात्र संकल्प में भी किसी भी प्रकार की अपवित्रता है तो जहाँ अपवित्रता का अंश है वहाँ पवित्र बाप की याद जो है जैसे है वैसे आ नहीं सकती है। आंख ठीक है आपका, आंख में हल्का सा भी कना भी चला गया ना तो आपको दिखेगा, बार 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 ऐसे ऐसे करेंगे। तो उसी तरह है कि आप पवित्रता का अंश भी अगर है अंदर में तो प-, परम पवित्र बाप की याद कैसे आएगी? इसलिए सोने का बर्तन चाहिए, हमारा मन बुद्धि सोने का बर्तन चाहिए। तो बाबा कहता है पवित्रता ही अनुभव होता है। अगर आप अपवित्रता का अंश मात्र भी रहेगा तो परम पवित्र बाप दादा याद नहीं आता है। तो क्या करना है कि बाबा कभी-कभी बच्चे अनुभव करते चलते फिरते मनसा में आ ही जाता है। बाबा कहता है कि योग पावरफुल चाहते लेकिन फिर नहीं होता है, क्योंकि अंश मात्र की भी अपवित्रता बाप की याद आने नहीं देगी, जैसे ही वैसे नहीं आ सकती। जैसे दिन और रात इकट्ठा तो नहीं होगा ना। अगर आप पवित्रता है तो पवित्र बाप कैसे याद आएगा? सूर्य को कैसे आप देखेंगे रात के अंधेरे में? और सूर्य जब है तो अंधेरा हो ही नहीं सकता है। तो इसीलिए बाप दादा वर्तमान समय पवित्रता के ऊपर बार बार अटेंशन दिलाते, बच्चे मनसा वाचा कर्मना पवित्रता को धारण करो। किसी भी कीमत पर किसी भी आत्मा के प्रति गलत संकल्प नहीं, बस आत्मा है वो बोल देते जैसे बहुत दुख पड़ गया बेचारी पर, बहुत दुखी है, ये भी तो अपवित्रता है ना। आत्मा दुखी है क्या? आत्मा तो रोल में दुखी है। अमिताभ कूली पिक्चर में कूली है, ऐसे तो सुपरस्टार हैं। उसी तरह हम बच्चे भी सुपरस्टार हैं, लेकिन रोल में हम गरीब अमीर दुखी सुखी सब बन जाते हैं। तो कुछ समय पहले बाप दादा सिर्फ कर्म में अपवित्रता के लिए सहारा देते थे, लेकिन अभी समय ऐसा है संपूर्णता के समीप जा रहे हैं ना, इसीलिए मनसा पर भी विशेष अटेंशन रखने बोल रहे हैं। अंश मात्र भी धोखा ना दे, अंश मात्र भी धोखा ना दे। तो मनसा वाचा कर्मना संबंध संपर्क में पवित्रता बहुत आवश्यक है। बाबा कहता है मनसा वाचा कर्मना हर तरह से पवित्रता आवश्यक है। मनसा को हल्का मत करना, क्योंकि मनसा बाहर से दिखाई नहीं देता, लेकिन मनसा बहुत धोखा देती है। अंदर में विचार चल गया ना, वो मुख पर आएगा ही, और मुख पर आएगा तो कर्मों में दिखेगा ही। तो ब्राह्मण जीवन का जो आंतरिक वर्षा सदा सुख स्वरूप शांत स्वरूप मन की संतुष्टता उसका अनुभव करने के लिए मनसा की पवित्रता फुल चाहिए। अभी बाबा जब से अव्यक्त हुआ ना तब से मनसा पर ही जोर डाला। जब साकार में था तो बोल पर और कर्म पे दिखाता था।
तो बाहर के साधनों द्वारा या सेवा द्वारा अपने आप को खुश करना, ये भी अपने को धोखा देना है, है ना। बाहर का सुख सुविधा आपको मिल गया, हम बहुत सुखी हैं, हम बहुत सुखी हैं, ये धोखा देना हुआ। जब वो सामान नहीं मिलेगा तो आप बोलेंगे कि अरे ये हो रहा, वो हो रहा, ये कमी है। जब आपके अंदर की स्थिति एकदम शांत स्थिर हो जाए, बहुत सुखी हो जाए, मिले या ना मिले, हर हाल में खुश, तब कहेंगे कि हाँ हम खुश हैं। दूसरे लोग खुद बोले, जे कल जैसे गए थे तो हल्ला हो रहा था चारों तरफ, लोग बोलते हमको हल्ला में नींद नहीं आता है, और हमको कोई फर्क ही नहीं, मतलब नींद जब चाहे तो ले सकते हैं नींद, जब चाहे तो उठ सकते हैं। ये निंद्रा जीत का पहचान है। तो ऐसा नहीं हल्ला हो रहा तो नींद क्यों नहीं आएगा, हम अंदर से स्थिर है, बाबा को याद करते करते रिलैक्स हो जाएंगे, नींद आ जाएगा। जमीन तो जमीन ही सही, हमको बेड में नहीं सोना है, नहीं जमीन अच्छा लग रहा। किसी का बेड कैसा होता है, कैसा होता है, उस समय और वाइब्रेशन होता है। जमीन तो बार बार पोछा लगता है, हम बोलते थे जमीन ही ठंडा ठंडा ना, गर्मी का दिन है, बहुत अच्छा लग रहा है। तो किसी तरह से भी बाबा बोलता है ना, अपने को युक्ति से बचाना भी है और स्थिर भी रखना है। तो बाबा कहता है कि आप खुश मत होना साधनों को पाकर, नहीं तो ये धोखा देंगे। बाप दादा देखते हैं कभी कभी बच्चे अपने को इसी आधार पर अच्छा समझ लेते हैं, खुश होते हैं, ये धोखा देंगे, खुश हो जाते हैं, बहुत अच्छा बाबा का घर बन गया, बहुत सारी सुख सुविधाएं आ गई, बहुत सारे बच्चे हो गए। आपके मन की स्थिति से सब कुछ अच्छा हो लगेगा। ये नहीं कि आज सब कुछ मिल गया आप बहुत खुश, कल नहीं मिला तो उदास हो गए। तो बाबा का धोखा देते हैं और दे रहे हैं, दे देती हैं और दे भी रही हैं। यह भी एक गुह्य राज है, धोखा दे भी रहे हैं। जैसे ये लाइन से हम, गर्मी है, पंखा है, इन्वर्टर है, सब चालू कर लिए और लाइन कट गया तो नींद ही नहीं आया रात भर। यही ना बोलते बच्चे। और हम लोगों को कोई फर्क नहीं है, लाइन रहो चाहे ना रहो। लोग अब जान गए ना तो बोलते हैं तुमको तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ रहे चाहे ना रहे, क्योंकि हर हाल में खुश संतुष्ट रहना है। तो क्या होता है, बाप दाता है, दाता के बच्चे हो तो दाता के बच्चे लेवता कब से बन जाते हो, कब से लेवता बन जाते हो? तो बाबा कहता तो सेवा युक्ति युक्त नहीं भी है, मिक्स है, कुछ याद कुछ बाहर के साधनों वह खुशी के आधार पर कर रहे हो, दिल के आधार पर नहीं, लेकिन दिमाग के आधार पर सेवा करते हो, तो सेवा का प्रत्यक्ष फल उन्हों को भी मिलता है, क्योंकि बाप दाता है और उसमें भी खुश रहते हैं, तो वह हमको तो फल मिल गया, हमारी अच्छी सेवा हो गई। लेकिन वह मन की संतुष्टता सदा काल के लिए नहीं रहती है और आत्मा योग युक्त पावरफुल याद का अनुभव भी नहीं कर सकती है। बाबा पावरफुल याद का अनुभव नहीं कर सकती, उससे वंचित रह जाती है। अगर देहधारियों के अनुसार आप चल रहे हैं कि देहधारी हमको बहुत अच्छा सहयोग देते हैं, आज कर रहे हैं कल छोड़ के चले जाएंगे, आज धन है कल धन नहीं रहेगा। तो बाबा कहता कि वंचित रह जाओगे अगर उस पर डिपेंड रहते हो तो।
बाकी कुछ भी नहीं मिलता है, ऐसा नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि अगर आप, आप बिना आधार के चल रहे हो तो आपको नहीं मिलेगा। मिलेगा कि नहीं? समय समय पर वो सब कुछ मिलता है, कुछ ना कुछ मिलता है, लेकिन जमा नहीं होता है। अब देखिए कि भावना से आप बाबा को याद कर रहे हैं, चलिए मतलब साधनों के आधार से ही आप सेवा कर रहे हैं, तो सेवा तो आप कर रहे हैं ना, सेव साधनों के आधार पर। आप फिर साधन थोड़ा सा छूटा तो आप डिस्टर्ब भी हो गए। तो बाबा कहता है कि बच्चे उस स्थिति में प्राप्ति तो होगा आपको, लेकिन अल्पकाल की प्राप्ति, सदा काल के लिए नहीं। कमाया खाया खत्म हो गया। आप कमाए, एक समय आपको नहीं मिल रहा था ना, तो आप खान पान सब कुछ। तो बाबा कहता है जैसे कि आप शुरुआत में बहुत अच्छा सेवा किए, सेवा किए, उसका फल मिल गया आपको, बहुत अच्छा से सब कुछ प्राप्ति होने लगा। आप प्राप्तियों के अनुसार आप चलने लगे कि अब तो ऐसे जैसे बहुत अभी बहनें क्या है कि हम तो देवी बन गए, अब सब सेवाधारी, मेरा कपड़ा धो दो, मेरा ये कर दो, तो ये क्या है? कमाया खाया और खत्म। हमें खुश होकर करना है और सेवा करना है। सेवाओं में आगे जितना बढ़े उतना ज़्यादा सेवाधारी और बने, और ज़्यादा हमको करना खत्म। इसीलिए ना सुदामा का मिसाल दिखाते हैं कि सुदामा को जब कृष्ण के पास से लौटे, तीन मुट्ठी का धन तो उनको दे दिया गया, बहुत धन धान से भरपूर कर दिया गया, महल वहल सब दे दिया गया, लेकिन सुदामा को रास नहीं आया। सुदामा बोल अपनी पत्नी अपने बच्चे को बोले कि तुम लोग रहो, हमको नींद नहीं आता है, हम जैसे वैसे ही सोएंगे। तो जमीन में सोने लगे। खाना वैरायटी बनता था तो बोलते थे नहीं हमको तो सादा भोजन ही चाहिए। तो पत्नी और बच्चा बोली जब आप ऐसा खा रहे तो हम लोग क्या करेंगे, सो चलिए सब कुछ दान में देकर जैसे रहते थे वैसे ही रहेंगे। फिर सब कुछ दान में दे दिए। तो क्यों ये सब कहानी बना? ये सब हमारा ही कहानी है। हम लोग उसको भोगने के लिए इच्छा नहीं रखें कि अब मिल रहा तो क्या करें, भोगेंगे नहीं। अब खा कर रहे बाबा दे रहा ना, ये बहानाबाजी है। ये आपकी इच्छा है कि हमको ऐसा पहनना है, ऐसा करना, ऐसा करना है, तो खाया पिया और खत्म। इसीलिए यह भी अटेंशन रखना कि मिले आप स्वीकार नहीं करना संगम युग में सुख स्वीकार नहीं करना है सुख। सिंपल तो सिंपल हम रहे सिंपल, परिवार वालों को हम जबरदस्ती नहीं कर सकते हैं, उन लोग करें। तो सेवा बहुत अच्छी कर रहे हो, फल भी अच्छा मिल गया, खाया और खत्म कर दिया, मिला खत्म कर दिया, आप उसको जमा नहीं कर पाए क्योंकि हम अच्छा गाड़ियों में घूम रहे हैं, गाड़ी मिल गया, गाड़ी में घूम रहे हैं, लेकिन गाड़ी में घूम रहे हैं, अरे हम मेरा तो शान बढ़ गया है ना। आप जहाँ जा रहे हैं थोड़ा सा चल नहीं पा रहे, नहीं चलो गाड़ी से ही जाएंगे। हाँ कहीं रॉयल रूप से जाना है तो अलग बात है, चलो उससे सेवा हो तो अलग बात है, लेकिन ये क्या कि अब पैदल चलना ही छोड़ दे, क्यों? सुविधा मिली है, बाबा दिया किस लिए? नहीं, बाबा कहता है बहुत इकोनॉमी से हर चीज यूज करना है, अगर है उसको इकोनॉमी से बचा कर सही तरीके से यूज करना है।
तो जमा क्या हुआ बताओ? सब कुछ तो यही तुम ऐश मौज कर लिए। अच्छी सेवा की, अच्छी रिज़ल्ट निकली, लेकिन यह सेवा का फल मिला जमा नहीं होता है। इसीलिए जमा करने की विधि है मनसा वाचा कर्मना पवित्रता को धारण करना। फाउंडेशन है पवित्रता। सेवा में भी फाउंडेशन पवित्रता ही है। स्वच्छ हो, साफ़ हो और कोई भी भाव मिक्स ना हो। भाव में भी पवित्रता, भावना में भी पवित्रता। होली का अर्थ है पवित्रता। होली यहाँ क्या अर्थ है? इंग्लिश वर्ड है ना होली, उसका पवित्रता होता है अर्थ। तो अपवित्रता को जलाना है, इसीलिए पहले जलाते हैं, फिर मनाते हैं और फिर पवित्र बनकर संस्कार मिलन मनाते हैं। संस्कार मिलन मतलब एक ही अबीर सबको लगाते हैं, एक ही रंग अबीर सबको लगाते हैं। तो ये संस्कार मतलब गोरा हो चाहे काला हो, सबको रंग लगा दिए, सबका चेहरा एक जैसा। तो ये परमात्मा रंग लगाकर हम सबको एक जैसा संस्कार मिला लेना है। तो होली का अर्थ ये जलाना मनाना। बाहर वाले तो गले मिलते हैं, लेकिन यहाँ संस्कार मिलाना, गला नहीं मिलना, हम लोगों को अंग से अंग नहीं मिलाने वाला काम करना है। हमें तो संस्कार मिलाने का काम है। यहाँ तक कि बाबा बोलता है बैठते भी हो तो सट कर मत बैठो, थोड़ा सा दूरी बनाकर बैठो। तो यही मंगल मिलन है। तो ऐसी होली मनाई कि सिर्फ़ डांस कर ली, हो गया होली में। डांस भी करना है कैसा कि उमंग उत्साह का डांस कि हम बाबा की गोद में हम पल रहे हैं, मन का डांस करना है, ज्ञान का डांस करना है। गुलाब जल डाल दिया हो गया, सब पर गुलाब जल डालती हैं बहनें लेकर, तो बाबा कहता गुलाब जल डाल दिया हो गया। गुलाब बन कर दिखाना है, वह भी अच्छा, खूब मनाओ, मना नहीं करता है बाबा, मनाओ। बाप दादा खुश होंगे ही ना कि मेरे बच्चे खुश हैं। लेकिन गुलाब जल भले डालो, डांस भल करो, लेकिन सदा काल का डांस करो। फिर आज डांस करते हो, कल उदास हो जाते हो, ये बाबा को पसंद नहीं है। तो जो बाबा को पसंद नहीं, जिस गली में तेरा घर ना हो बालमा, उस गली से हमें गुजरना नहीं। तो जो बाबा को पसंद नहीं, हम क्यों उसको ले आते अपने अंदर? ये गाना बड़ा अच्छा लगता है ना कि मेरा बाबा को जिस बात, जो बात बाबा को पसंद नहीं है, हम उस बात को किनारा कर देंगे। तो डांस करो, सिर्फ पाँच दस मिनट डांस कर लिया हो गया कि पूरा संगम युग डांस करना है। संगम युग एक दो में गुणों का वाइब्रेशन फैलाना, ये गुलाब जल डालना है, गुणों का वाइब्रेशन। अब देखिए किसी के अंदर बहुत अच्छा से सहयोग देने का शक्ति है, किसी के अंदर सहयोग नहीं दे रहा शरीर से, मन से नहीं दे रहा, लेकिन धन से दे रहा है, हर और तरह का सहयोग दे रहा, गुणों का सहयोग दे रहा। तो क्वालिटी को देखते हुए सबको क्या करना है, रासलीला करना है, संस्कार मिलाने का रासलीला करना है। और जब जलाने को, तो आप जानते ही हो क्या जलाना है, अभी तक भी जलाते ही रहते हो, पूरा जला ही नहीं है।
तो हर वर्ष हाथ उठाकर जाते हो, बाबा दृढ़ संकल्प करते हम ये चीज जला देंगे, फिर थोड़ा थोड़ा अंश रह जाता है। बाप दादा खुश होते हैं जब हाथ उठाते हो, हिम्मत तो रखते हो ना, तो हिम्मत पर बाप दादा मुबारक भी देते हैं। हिम्मत रखना भी पहला कदम है। लेकिन बाप दादा का शुभ आशा क्या है कि समय की डेट नहीं देखो, 2000 में होगा, 2001 में होगा, ये नहीं बोला 2024 में कर लेंगे बाबा, 2025 में, अभी अभी कर लिए, ये बोलना है। तो यह नहीं सोचो चलो एवर रेडी नहीं बनो, बनो नहीं भी बनो, इसको भी बाप दादा छोड़ देते, लेकिन सोचो बहुत काल का संस्कार तो चाहिए ना, हमेशा निश्चिंत रहने का संस्कार चाहिए, तब तो ज़्यादा समय हम लोग सतयुग से त्रेता युग तक रहेंगे। तो आप लोग ही सुनाते हो बहुत काल का पुरुषार्थ, बहुत काल का राज्य अधिकारी बनाता है। तो अगर समय आने पर दृढ़ संकल्प किया तो वह बहुत काल का हुआ या अल्पकाल का? समय आने पर दृढ़ संकल्प पहले से, जैसे कि बाबा एक बार बोला था ना कि कोई शरीर छोड़ने वाला तुम, तो पहले से बाबा को बोले बाबा भल कोई शरीर छोड़े, लेकिन उस लोगों के प्रभाव से हम दूर रहें, वो लोग अपने अनुसार हमको बांधने की कोशिश ना करें, ये पहले से था। तो जब हुआ तो वास्तव में कोई हमको बांधा तो नहीं, जबरदस्ती तो नहीं किया कि तुमको ऐसा खाना है, तुमको ऐसा कुछ नहीं। आज भी देखिए हमको कोई नहीं रोक सकता है, हम जैसे भी खान पान रखें तो उसी में। और बल्कि लोगों को लग रहा था ना नहीं तुम पवित्र है, तुम ये काम कर दो, तो तुम ये काम कर दो, तो ये बात आ रहा बात। और सबको बोले नहीं नहीं तुम लोग मत छुए, ये छुएगी क्यों? उनको महसूस है कि ये तन मन से पवित्र है। तो एक समय लगा उस समय कि करे या ना करे, लोग क्या कहेंगे, अगर सोचते तो हो पाता, करते चलेगा, जो होगा देखा जाएगा बाबा। लेकिन देखा क्या जाएगा, जो होगा सब अच्छा होगा, क्योंकि हम आपकी श्रीमत पर कर रहे हैं, देखा जाएगा भी नहीं, ये भी संकल्प नहीं। तो बहुत काल का हुआ या अल्पकाल का हुआ दृढ़ संकल्प, जब समय आने पर, समय से पहले हम लोग कर ले तैयारी। किसमें गिनती होगी बताओ, किसमें गिनती होगी, अल्पकाल का कि सदा काल का? हाँ, अल्पकाल में होगा ना, जब आप कोई परिस्थिति आता तब आप नहीं फंसेंगे बाबा। तो अल्पकाल का हुआ, जब पहले से आप तैयार कर लिए कि अब हमको एकदम स्थिरता से चलना है बाबा की श्रीमत, तब बहुत काल का होगा। तो अविनाशी बाप से वर्षा क्या लिया, जब अल्पकाल का लिया तो अल्पकाल का तो भक्ति मार्ग में भी लेते हैं, अल्पकाल का है या अच्छा लगता है क्या आपको अल्पकाल का? तो आज से सदा काल का हो, नहीं लगता है ना, तो बहुत काल का अभ्यास चाहिए। कि, कितना काल है वह नहीं सोचो, कितना समय बचा हुआ ये नहीं सोचो। जितना बहुत काल का अभ्यास होगा उतना अंत में भी धोखा नहीं खाओगे। बहुत काल का अभ्यास नहीं तो अभी के बहुत काल के सुख, बहुत काल की श्रेष्ठ स्थिति के अनुभव से भी वंचित रह जाते हो। इसीलिए अब क्या करना है, बाबा कहता पच्चीस सौ साल का राज्य भाग लेना है।
तो अब क्या करना है? बहुत काल का करना है तो हमेशा अच्छा रहे, चाहे परिस्थिति आए चाहे कुछ भी हो। अगर किसी के भी बुद्धि में डेट का इंतजार हो तो इंतजार नहीं करना, इंतजाम करो। ये नहीं सोचो विनाश कब होगा, अभी तो तैयारी करना हमको, करते चले जाना है तैयारी। बहुत काल का इंतजाम करो, डेट को भी आपको लाना है। जब आप पावरफुल हो जाओगे हर तरह से तो अपने आप बाहर विनाश होगा। लोग जैसे कि अभी हम लोग निकल रहे हैं, कलयुग से एकदम पूरी तरह से निकल रहे हैं, तो उधर दुख भी हो रहा है तो उसका प्रभाव पड़ रहा हमारे ऊपर नहीं हो रहा, हमारी स्थिति का प्रभाव उन पर पड़ेगा। इन लोग कितना अच्छा है, लोग सही में बहुत अच्छा कर रहा है, उन लोग खुद आएगा फिर आपके पास। तो समय तो अभी भी एवर रेडी है, कल भी एवर रेडी हो सकता है, लेकिन समय आपके लिए रुका हुआ है। आप संपन्न बन जाओ, समय का पर्दा अपने आप उठना शुरू हो जाएगा। आपके रोकने से रुका हुआ है ना, आप दुखी हो जाते हो तो रुक जाता है कि जब हमारे बच्चे ही दुखी हो जाएंगे तो दूसरा को क्या समझाएं। बोलते हैं ना कि जब मेरा बच्चा ही गलती करा तो दूसरे को समझाना अच्छा रहेगा नहीं। तो राज अधिकार का तो तैयार हो ना, राज अधिकारी पहले तैयार हो जाओ ना, मतलब राजा लोग तैयार होगा तब तो और सब तैयार होंगे। तो तख्त को तो खाली नहीं रखना चाहिए ना, तख्त खाली रहा तो दूसरे राज्य वाले आक्रमण कर देंगे। सुनते हैं ना कि अगर राजा कहीं चला गया, अगर रा, दूसरे राजा को पता चल गया कि यहाँ का राजा भी कहीं गया हुआ तो तुरंत आक्रमण कर देता है। तो इसलिए बाबा कहता है जब बच्चे राजा की सीट से उतर जाते हैं तो माया आक्रमण कर देगी। तो क्या अकेला विश्व राजन तख्त पर बैठेगा? इससे भी शोभा होगी क्या? और फिर अगर आप तैयार हो गए, आप पूरा परिवार को तैयार नहीं किए, तो अकेला आप क्या करेंगे जाकर? आप अकेले मन लगेगा नहीं। तो रॉयल फैमिली चाहिए, प्रजा चाहिए, सब चाहिए। सिर्फ विश्व राज बनकर तख्त पे बैठ जाओ तो देखता रहे कहाँ मेरी रॉयल फैमिली है। तो इसीलिए बाप दादा का ये शुभ आशा है कि सारे बच्चे चाहे नए हों चाहे पुराने हों, जो भी अपने को ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाते हैं, चाहे मधुबन निवासी हो, चाहे विदेश निवासी हो, चाहे भारत निवासी हो, हर एक बच्चा बहुत काल का अभ्यास कर बहुत काल के अधिकारी बनो। कभी कभी के नहीं पसंद है, एक हाथ की ताली बजाओ, एक हाथ की ताली बजाएं कि ये पसंद है। उल्टा हाथ क्यों आपका
उल्टा आता है।
नहीं उनका। तो पीछे वाले होशियार हैं, अटेंशन से सुन रहे हैं। बाप दादा पीछे वालों को अपने आगे देख रहा है, आगे वालों को तो आगे देख ही रहा है। हॉल में बाबा बोलता है आगे तो आगे है, पीछे वालों को भी आगे देखता है बाबा। नीचे वाले बाप दादा के सिर के ताज होकर बैठे हैं, वह भी ताली बजा रहे। नीचे वालों को भी त्याग का भाग्य तो मिलना ना। जैसे बहुत सारे विदेशी आ गए थे ना, तो भारतवासियों को जमीन में बैठाया गया था, सारे विदेशियों को सीट पे बैठाया गया था। तो आपको सम्मुख बैठने का भाग्य मिला। बाबा सबको उमंग उत्साह दिलाता है कि जमीन में बैठने वालों को भी उमंग उत्साह है, और उन्हों के त्याग का भाग्य भी जमा हो रहा है कि आप किसके लिए अपने, जैसे अपने घर में गेस्ट आ जाता है तो आप क्या करेंगे, हम पलंग पे सोएंगे, गेस्टों को नीचे सुलाएंगे?
क्या आप नीचे सोएँगे, गेस्ट को ऊपर सुलाएँगे? उसी तरह यहाँ भी है, मधुबन हमारा घर है ना। अच्छा बाप दादा को एक आस सुनी, पसंद है क्या आस है बाबा? सदा काल का भाग्य जमा हो, सदा काल का। अभी अगले वर्ष क्या देखना, देखेंगे बाबा? बन जाएँगे ना सदा काल के लिए? ऐसे ही फिर हाथ उठवाएँगे, फिर कौन कौन बन गए हो? भल हाथ उठाओ, दो दो हाथ उठाओ, परंतु मन का भी हाथ उठाना कि हम मन से बने हैं, केवल बाहर से नहीं। दृढ़ संकल्प का हाथ सदा के लिए उठाए रखो। बाप दादा एक एक बच्चे के मस्तक में संपूर्ण पवित्रता की चमकती हुई मणि को देखना चाहते हैं। नयनों में पवित्रता की झलक हो, पवित्रता के दोनों नयनों के तारे रूहानियत से चमकती हुई दिखना चाहते। एक आंख मुक्ति, दूसरा जीवन मुक्ति, दोनों आंखों में तारा चमकता रूहानी नशा हो। बोल में मधुरता, विशेषता, अमूल्य बोल सुनना चाहते हैं। कर्मों में संतुष्टता, निर्माणता सदा देखना चाहते हैं। कितना सारा चीज बाबा आज बोल रहा है, इस पे सोचना है। देखिए, कर्म में संतुष्टता की जो हम कर्म कर रहे हैं हम संतुष्ट हैं, पहला ये। दूसरा निर्माणता कि आपके कर्म को देखकर अगला सीख जाए कि हमको भी ऐसा करना है, वो हो, निर्माणता होता है। तो भावना में सदा शुभ भावना रहना चाहिए हर एक के प्रति। भाव में सदा आत्मिक भाव रहे, भाई भाई का भाव सदा आपके मस्तक से लाइट का फरिश्तेपन का ताज दूसरों को दिखाई दे। फरिश्तेपन का दिखाई देने का मतलब है अनुभव हो, ऐसा नहीं हम फरिश्ते रूप में दिखने लगेंगे, ऐसा नहीं, उनको अनुभव हो कि कितने हल्के हैं। तो ऐसे सजे सजाए मूर्त बाबा देखना चाहता है तो ले सकते हैं ना हम लोग प्रतिज्ञा कि हम लोग करेंगे बाबा, ऐसा ही करना है। तो ऐसी मूर्ति ही श्रेष्ठ पूज्य बनेगी, वह तो आपके जड़ चित्र बनाएंगे, लेकिन बाप चैतन्य चित्र देखना चाहते हैं। चा, अच्छा, चारों ओर के सदा बाप दादा के साथ रहने वाले समीप के सदा के साथी, सदा बहुत काल के पुरुषार्थ द्वारा बहुत काल का संगम युगी अधिकारी और भविष्य राज अधिकारी प्राप्त करने वाले अति सेंसिबल अनुभवी बच्चे। बाबा कहता है अनुभवी बच्चे जो अनुभव कर रहे हैं कि हाँ बाबा हम तो बहुत निश्चिंत हो गए, हल्के हो गए, तो अनुभवी बनना है। सदा अपने को शक्तियों और गुणों से सजे सजाए रखो, शक्तियों और गुणों से, बाहरी श्रृंगारों से नहीं, बाहरी श्रृंगार सजाते सजाते थक चुके, भी ये अंदर का श्रृंगार, आत्मा का श्रृंगार करना है। बाप की आशाओं का दीपक बनो, आशा का दीपक कि दीपक जला और चारों तरफ रोशनी फैल गई, ऐसी दीपक आत्माएं सदा स्वयं को हॉलीएस्ट और हाईएस्ट स्थिति में रखने वाले बाप समान अति स्नेही आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। सभी विदेश व देश में दूर बैठे चाहे सम्मुख अनुभव करने वालों को बाप दादा का बहुत बहुत याद प्यार और गुड मॉर्निंग। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
वरदान है, समय को शिक्षक बनाने के बजाय समय शिक्षक बने तब हम करें नहीं, उसके पहले बाबा तो सारा कुछ बता दिया ना। तो समय को शिक्षक बनाने के बजाय बाप को शिक्षक बनाने वाले मास्टर रचयिता बनो, खुद रचो कि ये समय कैसे हमको गुजारना है। ये नहीं कि चारों तरफ दुख का माहौल है ना, हमें भी दुखी होना चाहिए। ये है आप समय के अनुसार ढल जाना। आप ये बोलिए कि हम मुस्कुराएं, सारे लोग मुस्कुराने लगे, इस दुख की फीलिंग में भी वो लोग बाहर निकल जाए। आप रचिए सिचुएशन को। तो कई बच्चों को सेवा का उमंग है, लेकिन वैराग्य वृत्ति का टेंशन नहीं है, वैराग्य नहीं है, इसीलिए आपको दुख का फीलिंग आ जाता है। अब मर जाएगा कोई तो दुखी नहीं होंगे, यही दिक्कत है कि आप आत्मिक स्थिति में नहीं है, तभी तो आपको दुख हो रहा है ना। इसमें अलबेलापन आ जाता है, चलता है थोड़ा थोड़ा तो होता है ना। बहुत लोग कल बोले अरे आंसू तो निकल ही जाता है ना, रोना तो बनता ही है ना, कितना आप तो देख रहे हैं मुस्कुरा रहे, फुल मेकअप <laughs> फुल मेकअप और खान पान सब कुछ खा रहे हैं, ये खा रहे दही बड़ा आ रहा है, ये आ रहा, और रो कहाँ रहे पाँच मिनट, रोना तो बनता है, रुला रहे हैं सामने वाले को जबरदस्ती, रोना नहीं आ रहा ना तो बोलते नहीं आप, आप तो आपको अकेले आदत पड़ जाएगा, बहुत खलेगा आपको, जब सब चले जाएंगे ना तब आपको खलेगा, अरे रोने के लिए मजबूर कर रहे हैं उसको। <laughs> तो बाबा कहता है हो जाएगा, समय आएगा तो ठीक हो जाएंगे धीरे धीरे। ऐसा सोचना अर्थात समय को अपना शिक्षक बनाना होगा। बा बच्चे बाप को दिलासा देते, फिक्र नहीं करो, समय पर ठीक हो जाएगा, कर लेंगे, अगर बढ़ जाएंगे आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन आप मास्टर रचयिता हो, समय आपकी रचना है। रचना मास्टर रचयिता को शिक्षक बने यह शोभा नहीं देता है, आपके बच्चे आपको सिखाएं ये शोभा नहीं देता है। समय हमारी रचना है, हम उसके रचयिता हैं, तो हम बनाएं समय को। कैसा समय होना चाहिए? समय निश्चिंत, क्योंकि आत्मा पाठ केवल बजा रही, दुखी होने का तो बात ही नहीं है। हम रच दें। स्लोगन है, बाप की पालना का रिटर्न है, स्व को और सभी को परिवर्तन करने में सहयोगी बनो। स्व को भी परिवर्तन करो और पूरे विश्व को परिवर्तन करने की क्षमता रखो, सहयोगी बनो। ओम शांति।